ओम नमस्षिवाई कौलताबाद से 11 किलोमिटर दूरी पर इस्थित है चौधवी सताबदी में दिल्ली सल्तनत ने इस मंदिर पर हमला किया था तब शौधवी सताबदी में शीवजी के भक्त मालोजी राव भोशले छत्रपती सीवाजी महाराज के दादा को खजाना मिला था उस खजाने से उन्होंने इस मंदिर का जीडो द्वार करवाया और इसके बार 18 मी सताबदी में इस मंदिर का जीडो द्वार महारानी अहिल्या बाई होल करने भी करवाया था यह जोतिलिंग सबसी छोटा है भगवान के दर्सन करने है तू गर्भग्रिह में प्रवेश के लिए कैनियम है उशी के अंसार भक्तगर वहां दर्सन के लिए प्रवेश कर सकते हैं भगवान सीव जी का पिंड पूर्वदिशा के तरफ है मंदिर का निर्मार 24 खंभों के द्वारा हुआ है इन खंभों पर बहुत ही सुन्दत कलाकारी है यह मंदिर सिल्व कला के लिए भी प्रसिद्ध है मंदिर की दिवारों पर देवी देवताओं का छित्र बना हुआ है कहीं कहीं तो इस मंदिर का कुकुमेश्वर नाम से भी जाना जाता है बारह जोतिर लिंगों की यात्रा का शमापन इस अंतिम जोतिर लिंग से होता है इस मंदिर के तीन द्वार है मुख्य मंदिर से पहले कोकिला मंदिर है भक्तगर पहले इस मंदिर में रुपते हैं दूर दूर से भक्तगर इस पावन तिर्थ पर आते हैं और अभिशेक करते हैं इस मंदिर के आसपास कई अन्य मंदिर भी है इस सीवलिंग से जुड़ी कथा इस प्रकार है दचिर दिसा में देवगिरी परवत के पास सुधर्मा नामग ब्रामः अपनी पत्नी शुदेहा के साथ निवाश करता था वह बहुत ही बड़ा सीव भग और प्रती दिन शुव भगवान की बिधी बिधान से पूजा किया करता था वे दोनों खुशी से अपना जीवन यापन कर रहे थे लेकिन एक बात का दुख था कि उनकी कोई शंतान नहीं थी क्योंकि परोशी उन पर ब्यंग करते थे एक बार सुदिहा दुख से ब्याकु और शुधर्मा से बोली कि इस पृत्वी का नियम है कि वन्स आगे संतान से ही चलता है लेकिन हमारी कोई भी संतान नहीं है अपने वन्स को नश्ट होने से बचाईए मेरे अंसार इसका एक ही उपाय है कि आप मेरी बहन घुश्मा से विवाह करने ऐसा सुनकर शुधर्मा ने कहा कि इस विवाह से सबसे ज़्यादा दुख तुम्हें ही होगा लेकिन अपनी जिद्ध से शुदेहा ने अपनी वहन का विवाह अपने पती शुधर्मा से करा दिया बढ़ता गया और शुदेहा के मन में अपनी छोती बहन घुश्मा के लिए इर्षया उत्पन होने लगी वह पुत्र बढ़ा हुआ और उसके विवाह की बारी आ गई उसका विवाह बड़ी धूमधाम के साथ शंपन हुआ पुत्र बहु आने से सुदेहा के इर्षया और भी बढ़ गए और इस कारण से सुदेहा ने उस सोते हुए पुत्र की चाकुशी हत्या कर दी और उसके अंगों को काट कर उसी तालाब में डाल दिया जहां घुष्मा पार्थियू लिंका विशेजन किया करती थी अगली सुब़ घुष्मा और सुधर्मा पूजा में लीन उनकी बहु ने जब देखा की कमरे में सब जग रक्त है तो वह घबरा कर चिलाई और रोने लगी इस बात की खबर उसने घुष्मा और सुधर्मा को बताई लेकिन वे दूनों पूजा में लेन थे तब वहां उपस्थित शुदेहा दिखाने के कारर से जोर जोर से रोने लगी पूजा पूड होने पर घुष्मा शिवलिंका विसरजन करने उसी तालाब के पास गए तब उसने देखा कि उसका पुत्र वहां खड़ा हुआ है वह प्रशन हुई और भगवान की लिला को पहचान गए तब वहां एक जोती प्रकट हुई और उस जोती के रूप में साचात शुदेहा का अपराध बताया शुदेहा को मृतुडंड देने के लिए जाने लगे तब खुष्मा ने अपनी बहन को छमा करने के लिए भगवान से अनरोध किया तब शुद भगवान जी अती प्रशन हुए और वर मांगने के लिए कहा तब खुष्मा ने प्रसन मन से कहा कि हे प्रभु अगर आप सच में मेरी भक्ती से प्रशन हुए हैं तो ये अपने भक्तों का कल्यार करने के लिए सदा के लिए यहीं विराज मान हो जाएए और उस लिंग की प्रशिधी मेरे नाम घुष्मेश्वर से ही सब जगव फैले तब वहाँ शिवजी घुष्मेश्वर नाम से सदा के लिए अस्थापित हो गए यधार्मी कस्थल वास्तों में एक ऐसा अस्थान है जहां भक्तगर अपने संकटों को दूर करने के लिए आते हैं इस अस्थान पर जाने के बाद ऐसा लगता है मानों कि स्युभगवान के साच्छात दर्सन हो गए